कि अब कि अब कि अब कि अब कि अब कि अब कर रहे हैं सल्मान खान की कुछ ऐसे सीक्रिक्स के बारे में इसको सुनके आप लोग शाय चौक ही जाएंगे अच्छी हाँ सल्मान खान काफी ऐसी चीज़े करते हैं जिसके बारे में किसी को मालूम नहीं होता वो चाहिए किसी लड़की का केस आजाय सामने या पिर इसके साथ साथ कोई उनकी जिन्दगी में नया आ जाय जाए अब रिसेंटली की ही बात है उनके जिन्दगी में लूलिया नाम की लड़की आये थी जो उनको छोड़ के चली गए उससे पहले काफी ऐसे लोग आय थे जिनकी वज़ासे इनकी जिन्दगी में काफी ड्राम हुआ एश्वर्या से शुरुआत होकर उसके बार जिन्दगी में किट्रीन आय और बिना जाने कितनी लड़की आये थी लेकिन अगर उनकी शुरुआती दौर की बात की जाया है तो एक मॉम्डल लड़की उनकी जिन्दगी में आई सुबह संगीता बिजलानी आई और अब आखरी में उनकी जिन्दगी में ऐसा लग रहा है कि साउथ इंडियन की एक्ट्रस है शपाल नजर आएगी लेकिन वहीं देखा है होगा कि बिद बॉस के किनाले पर जिब शैनाश वहापर पहांची थी तो औरों ने उनकी कर्फ और शाभी को लेकर भी बात की त तो इनी बातों के सामने एक बाल जरूर रही थी जब एक इंटर्व्यू में सल्मान खान ने कहा था कि मुझे पर्मनेंट शादी नहीं करनी है, मुझे टेंपररी शादी करनी है क्योंकि टेंपररी शादी में कुछ दिनों तक रहकर उसके बाद अपने पर्मनेंट में हमेशा एक इंसान के साथ कोई आखिरकार अपने जिन्दगी कैसे गुजार सकता है फिर्म कुर्बान के वक्त का किस्सा एक सामने आया जिसमें आईशा ने बताया था कि मुझे अच्छे से याद है मेरी पहली फिल्म थी मैं सल्मान के साथ शूट कर रही थी और डांस का सीक्वेंस था और भें इससे बच रहे थे आँ, साही के साथ इसे साथ करने वाली बात आय थी तो उन्होंने किसी और को सामने आते हैं उस ऐसे कभी तो ऐसा लगता है कि शाय है लेकि जब सामन खाय के साथ किसे लड़की का नाम जोरता है तो लगता है कि शायर आने वाले टाइम में सिल्मान इसके साथ शादी करेंगे लेकिन फिर वो लड़के चोड़ के चले जाती है तो सारी जो किस्से हैं सल्मान जो अपनी लाइफ को लेकर कंफ्यूशन में हैं उन सारी चीज़ों को लेकर आपका क्या कहना है यह कमेंट सेक् अजियों अवाईट बख़के आनेुढ को लेकर आने स outcome लेकर लेकर को लेकर को लेकर के चाज़ागर door बाले बाले लेकर